ये महिला एक हजार आठ दिनों तक सिर्फ संत्रें खाकर बीस साल जवान महसूस करने लगी। पाचन अगनी सबसे असरदार तब ही होगी जब फल खाये जाए। फल बेहतरीन है। फल शरीर के लिए चमतकार कर सकते हैं। आप बहुत जीवित और सक्रिय हो सकते हैं। आपका दिमाग बेहतरीन काम कर सकता है और परियावरन के लिए ये बहुत अच्छा है। सगुरू आपने कहा है कि हमारे भूजन का हमारी मांसिक स्थिती पर असर होता है। Medical Science बताता है कि कैसे फल और सबसिया मांसिक सेहत को बढ़ावा देती है। इसका क्या कोई महत्व है और ज्यादा फलों वाला आहार क्या कोई खास साधना करने वालों के लिए ही है। या फिर परिवार के साथ रहने वाले या जादा काम या शाररिक कते विदी करने वालों के लिए भी है। किसी मशीन में हम जैसा भी इंधन डालते हैं वो इंधन असरदार तभी होगा। जब वो आसानी से जलेगा, कारों में जैसा पेट्रोल डाला जाता है, वो अलग होता है। ट्रैक्टर में अलग पेट्रोल डाला जाता है, रेसकार में अलग, हवाई जाहाज में अलग। फर्क ये है कि कुछ पेट्रोल आसानी से जलते हैं, आपने पेट्रोल पंप में 87, 89, 90, 93, 96 अलग-अलग ऑक्टीन स्तर देखे होंगे। जब हम मोटर साइकल चलाते थे, तब हम तीन गुना भुकतान करके 100 अक्टीन पेट्रोल खरीदते थे। क्योंकि वो पेट्रोल डालने से मोटर साइकल अचानक दूसरों से बहतर प्रदर्शन करती है। तो आप अच्छे से जानते हैं सबसे आसानी से पचने वाला भोजन फल है। पाचन का अर्थ है जटरागनी याने पाचक आग। ये आग सबसे अच्छे से तभी जलेगी जब फल खाये जाएंगे। सिर्फ वे लोग जो जड़ता में खुश हैं याने एक हिस्सा मृत होने पर वे खुश हैं। इसे मजाक न समझें। ऐसे कई लोग हैं। दुर्भागे से कई लोग सुस्ती और जड़ता का आनंद लेते हैं। यानि उन्हें जीवन ने छुआ नहीं हैं। तो सोना, नशा करना, अधिक खाना और बस लेट जाना, जीवन में जीवित, सक्रिय और गती शील रहने से बहतर लगता है। तो सिर्फ ऐसे व्यक्ति के लिए फल से समस्या हो सकती है। क्योंकि फल आपको सतरक और जागरत रखेगा, या आपको नशा नहीं देगा, वशर्ते की ये सड़ न जाये। तो इसमें वो गुण भी है, आपको बस रुखना होगा। जागरुक्ता के उंचे स्तरों से भी व्यक्ति आनन्द और नशे के चरम और गहरे आनन्द को जान सकता है। पर आपका सवाल है, मैं सामान्य होकर भी फल खा सकता हूँ? या मैं फल खाकर भी नॉमल हो सकता हूँ? आप जानते हैं, आदम ने भी फल खाकर शुरुवात की थी। तो फल के बारे में हमें समझना चाहिए कि फल ऐसी चीज है जिसे प्रकृती खुद भोजन बनाना चाहती है। यानि, ज्यादतर फल जो आप देखते हैं, मान लीजे कि आम या सेब, मैं का महिना होने के कारण मैं सेब की बात नहीं करूँगा, मैं आम की बात करूँगा। बीज आम का महत्वपून हिस्सा है। गूदा सिर्फ एक आकर्शन है, ताकि जानवर और पक्षी इसे खाएं और बीज कहीं बहुत दूर छोड़ाएं। मुझे लगता है कि इस प्रशन का सरल उत्तर आपकी जीने के तरीके में ही है। मान लीजे, आप एक अस्पताल में बीमार हैं, आप एक अस्पताल के बिस्तर पर हैं, तो कोई भी चिकन बिरियानी नहीं लाएगा, है न? वे फल लाएंगे। क्यूंकि आपके दोस्त और रिष्टिदार भी समझते हैं कि ठीक है, ये खा कर तुम बीमार हो गए, कम से कम अब समझदारी से खाओ, यही संदेश है, तो फल शरीर के लिए चमतकार कर सकते हैं। फलों का परियाप्त सेवन, प्रणाली के लिए बहुत कुछ कर सकता है, कोई भी व्यक्ति बहुत जिवन्त और सक्रिय बन सकता है, चाहे आपकी जिवन्शैली कुछ भी हो, पर अगर आप मेहनत का काम कर रही हैं, मान लीजे के आप बाहर खुदाई कर रही हैं, हर रोज श लगेगी, क्योंकि आप सीमित मात्रा ही खा सकते हैं, पर ये जल्दी पचता है और पेट खाली हो जाता है, जब तक आप जागरुकता के एक स्तर पर नहीं आ जाते, जहां आप खाली पेट रह पाएं और फिर भी उर्जा बान रहें, क्योंकि भूक यानि उर्जा का कम होन जैसे आपकी बैटरी खत्म हो रही है, इसलिए खाना जरूरी है, लेकिन आज काफी लोग या ज्यादतर लोग मैं कहूंगा, जब उनका पेट थोड़ा खाली होता है, तो उनका खाने का मन करता है, इस से बाहर निकलने के लिए आपको थोड़ी जागरुकता की जरूरत है कि आप खाली पेट रहकर भी ठीक रहें, क्यूंकि आप में उर्जा होगी, जब उर्जा कम होने लगे, तब आप खाएं, तो यदि आप सिर्फ फल खाएंगे, तो आपको दोपहर के भोजन में थोड़ा जादा समय बिता कर धीरे धीरे खाना होगा, ताकि आप काफी फल खा सकें, क्यूंकि थोड़ा खा कर पेट भरा महसूस होगा, क्यूंकि फल मीठा होता है, तो रुक रुक कर धीरे धीरे खाना होगा, हमारे अंदर एक बायो क्लॉक भी है, मान लीजिये, आपका सामान्य पका हुआ खाना खाने में आप 10-12 मिनिट लेते हैं, तो फल खाते हुए भी 10-12 मिनिट में आपका शरीर कहेगा काफी हो गया, तो आपको सचेत रूप से ज़्यादा खाना होगा, क्यूंकि ये सिर्फ समय का ध्यान रख रहा है, ये पेट के भर जाने को नहीं देख रहा, तो 10-12 मिनिट के बाद लगता है पेट भर गया, तो ज़्यादा समय लेकर ज़्यादा खाना होगा, पर अगर आप सिर्फ फल खा रहे हैं और बहुत महनत कर रहे हैं, तो ये महत्वपून है कि आप दिन में 3 बार खाएं, जो आप में से ज़्याद अतर शायद कर ही रहे हैं, तो दिन में 3 बार अगर आप 6 या 8 घंटे सो रहे हैं, तो बाकी के 16 से 18 घंटे 3 बार खाना काफी है, अगर आप फल खा रहे हों तो, पर पेट 2 घंटे में खाली महसूस होगा, तो आपको उच उर्जा पर खाली पेट के साथ रहने की आदत डालनी होगी, तब ही आपका दिमाग सबसे अच्छा काम करता है, तब ही आप एक इनसान के रूप में सबसे अच्छा काम करते हैं, ये आपके लिए अच्छा होगा तो अगर आप अपनी दिमागी शक्ती और शारीरिक गतिवधी का उपयोग करना चाहते हैं, तो ये बिलकुल काम करेगा, पर आज बाजार में जो फल मिलता है, हम नहीं जानते कि उसमें क्या भरा होता है, ये एक छोटी सी समस्या है, क्योंकि मैंने ये साफ दीखा है, कि जैसे देसी फल हम बचपन में खाते थे, और आज खेत में उगाए गए फल जो भारत में मिल रहे हैं, यानि यहाँ पूरी तरह से एक अलग मामला है, भारत में भी वे अब अलग हैं, वे बहुत बड़े गोल बेहतर दिखने वाले हैं, पर ये बोटॉक्स की तरह है, ये क पूरी तरह से लिए बाजार के लिए बनाए गए हैं, यानि ये नहीं कि वे बिलकुल बेकार हैं, पर उनमें पहले जैसा पोशन नहीं हैं, तो हमें उनके साथ कोई दूसरा भोजन खाना पड़ सकता है, हमें ये देखना चाहिए कि आप कैसे फलों के संपर्क में हैं, और मौसमी रूप से विभिन प्रकार के फल होते हैं, ये बहुत ही अविश्वसनिय है कि किसी समय पर भूमी जैसे फल पैदा करती है, वही सिस्टम के लिए सबसे अच्छे होते हैं, इस बारे में काफी रिस न्यूजिलिंड से आये फल खा रहे हैं, ये अलग बात है, अगर आप आसपास की भूमी के फल खाएंगे, तो आप देखेंगे कि सही मौसम में आपको सही फल मिल रहा है, तब वही फल खाना सबसे अच्छा है, सबसे बढ़कर ये परियावरण के लिए बहुत ही अच्छ कम 30 प्रतिशत फल हो जाए, क्योंकि अगर आपके भूजन का 30 प्रतिशत पेड़ से आता है, जोती गई भूमी और फसल से नहीं, तो परियावरण के स्तर पर ये बहुत बड़ा बदलाव लाएगा, और अगर आप काफी मांस खाने की जगा फल खाने की कोशिश कर रहे हैं तो शायद आपको लगेगा कि आपने कुछ नहीं खाया है, क्योंकि आपको बहुत भारी भोजन खाकर प्रित्वी पर गिरनी की आदत है, मैं चाता हूँ कि आप समझें, वैसे भी आपको धर्ती पर गिरना है, यही प्रक्रती है, ठीक है, पर अभी जीवन यह है कि हम ऐसे हैं, जैसे कि हम धर्ती के है ही नहीं, हम ऐसे उड़ते हैं कि ऐसा नहीं लगता कि हम धर्ती से बने हैं, उड़ने वाला पक्षी भी धर्ती का बना है, पर जब वो उड़ता है तो पृत्वी जैसा नहीं दिखता। तो हर प्राणी जब वो धर्ती से अलग होता है, तब उसे धर्ती जैसा नहीं दिखना चाहिए। हम पृत्वी के ही हैं और अगर हम उड़ना चाहते हैं तो हम जो एंधन अंदर लेते हैं, वो ऐसा होना चाहिए जो जल्दी और बहुत आसानी से जल जाए आसानी से पचने वाला भोजन सबसे अच्छा है हमारे पेट में फल ही सबसे तेज पचते हैं यानि कम से कम कच्रा, system पर कम से कम भोज, system में कम से कम तनाव तो इससे जरूर बड़ा अंतर पड़ेगा मैं ऐसे व्यक्ति को जानता हूँ जिसने लगभग एक हजार आठ दिन सिर्फ संत्रे खाए इस महिला ने एक हजार आठ दिनों तक सिर्फ संत्रा खाया शुर्वात में उसे कई बीमारियां थी उसे मधुमे उच्च रक्त चाप और मुझे नहीं पता क्या-क्या था मुझे बीमारियों की सूची बताई गई थी थाइरोइड गंभीर थाइरोइड के मुद्दे अधिक वजन एक हजार आठ दिनों तक सिर्फ संत्रे खाकर बीस साल जवान, शक्ती से भरपूर और स्वस्त महसूस करने लगी एक व्यक्ती नहीं ऐसा किया, कृपिया सिर्फ संत्रे ना खाये, संत्रे कम पढ़ जाएंगे या कम से कम फ्लॉरिडा चले जाएं हाँ फ्ल एक अध्भुद बदलाव लाएंगे विशेश रूप से आज की दुनिया में ये बहुत जरूरी है क्योंकि हम एक इनसान को महत्व देते हैं कारिक शित्रों में इनसान का उनकी दिमागी शक्ती की वज़े से महत्व है नकि उनकी ताकत की वज़े से अगर आप पहलवान नहों तो ठीक है तो इसके लिए फल से जरूर बहुत बड़ा बदलाव आएगा और परियावरन के स्तर पर ये सबसे समझदार चीज है फल और मांस के बीच एक व्यक्ती के जीवत रहने के लिए मान लीजे कि आपको सरफ मांस पर जीवत रहना है तो अनुमान है कि एक व्यक्ती के लिए एक साल का मांस पैदा करने के लिए 15,000 लीटर पानी चाहिए और फलों का आहार हो तो तीन सो लीटर पानी चाहिए आपको ऐसा करना चाहिए सभी नदियां फिर बहने लगेंगे चुए चुए जोुएल